वसीम बरेलवी का एक शेर है जो मैं पढ़के आपको सुनाती हूँ अपने चहरे से जो जाहिर है छुपाएं कैसे तेरी मर्जी के मताबिक नजर आएं कैसे नमस्कार मैं हुग आयतरी गुपता और आप देख रहे हैं SPN 9 News वाकई आज जिस तरहां से मेंका गांडी को जटका दिया है मोदी सरकार ने सुल्तानपूर से भारते जन्ता पार्टी की सांसाद आठवी बार सांसाद मेंका गांडी को जिस तरहां से लोक स्वाइब स्पीकर से उनका पत्ता साथ किया गया है उसके बाद शायद उनकी चहरेप की मुस्कुराहट हो गई है लेकिन वो शायद मुस्क्राएंगी वो शायद अपने जजबातों को नहीं दिखाएंगी लेकिन शायद वो अप्यमोदी या फिर बिजेपी की मताबिक काम नहीं कर सकती है क्योंकि जाहिर सी बात है कि अब बात निकली है तो दूर तलग जाएगी आज आखिरकार फैसला हो गया कि आखिर कौन बनेगा लोग सबाक स्पीकर और आयस्थान की कोटा से विसांसद ओम बिल्ला को ये जिम्मेदारी सौपी गई है जो तीन बार विधायक और दो बार सा अंदेश ये भी दिया है विल्ला का नाम चुनकर कि सिर्फ और अनुभो काम नहीं आता है जाए करा आपके अंदस निपूरता तकप्रता भी होनी चाहिए काम को लेकर ये नहीं कि शिर्व आधार पर आपका आखिल नहीं किया रा सकता है ओम बिल्ला का सबसे बड़ा उध अगम्मरतिरानी मिल गयी है लेकिन में का गांदी को दर्खिनार करना बहूट भारी सारी हो सकता है वी जेपे के लिए जिसंता से एक आठीवार्सानशद बनी है उनका जो कारिश चाल्गी है उसकी तारीफ करते हिए जनता की कहीं न कहीं उसी बल्बूते शाहे वरुन गांधी हो और साल्गए कारिकाल बहुत भाथतर तand आए हो निभा रही है लेकिन में का गांधी को अगर उनके समझेंगी और कहते हैं एक खामोशी बहुत कुछ बया करती है और जाहिसी बात है मेंका गांधी की खामोशी बिजेपी में बहुत बड़ा पवाल पैदा कर सकती है मेंका गांधी बहुत आप तरीके से बहुत सी बातों को बोलती है समझने वालों के लिए इसारा ही काफी होत तो उसमें बहुत से सेनेतना हैं जो बड़वोला बयान देते हैं और चलिए आप छोड़िये उत्ताप्रदेश के मुख्यमंति योगी आदत ना जो हनमान जी की जाती बताते हैं खुद को कहते हैं कि वो बाबा है तो जाहिसी बात है कि कहीं न कहीं जिस तरह से एक धर्म रिशेस के इतने बड़े प्रधान होके वो एक हिंदू होके हिंदू के ही भगवान को इस तरह से अगर जरील करते हैं जरील का ही काम है क्योंकि उसके पास से किसी ने का हनमान जी मुसल्मान हैं किसी ने कुछ कहा वो जात थे, किसी ने कहा वो ब्रहमर थे, तुनिया भर की बात ने, राजनीती में आप भगवान की जाती भी ले आएंगे, यह तो सरासर गलत है, तो ऐसे में भी प्यम मोदी को गुष्टा होना चाहिए था, लेकिन नहीं, कम से कम मेनका गांधी ने ऐसे तो कोई बयान बाजी नहीं की, ऐसे तो उलजूल कोई बयान बाजी नहीं की, फिर भी मेनका गांधी को साइट लगा दिया गया, लबकि वो इतनी वरिष्ट नेता है पार्टी की, वो गांधी खांदान की बहू, लेकिन वो आज बीजेपी में है, जाहिसी बात है कि उनकी परफॉर्मेंस बहत्री रहा है, रही बात बयानों की, तो बयानों में अगर मेनका गांधी खर फंशव, जिकर किया जा रहा है कि सिर्ट इस रही का चाहिस वरिजर इस जिलरे हमिर something, जिरा खरण की बहुत से बहुत बयां देती जो बेतान की ब बहत हम से भी बहुत बहुत कि आखिर ऐसा क्यों सवाल यह उठता है साथी प्रग्या को जिस तरहां से उन्होंने नातुराम गोर्षे का सपोर्ट किया वह और गिरा सिंग जो कि पैड़ा कर सकती है और अगर तीन सो तीन में दो सीते अगर निकल जाएं अगर मेंका गांधी वरुण गांधी की तो जाहिए इसी बात है विजेपी को अभी कोई घाटा नहीं होगा जो कि अब इसका वक्त चल रहा है लेकिन जब उसका वक्त नहीं रहेगा तब क्या करेगी बहुत बढ़ी बात होती है कि आप अपने दो सांसतों को गवाने का काम कर रहे है जो कि मेंका गांधी के साथ नजर हो रहा है होते हुए तो कुल मिला कर कही न कही में का गानधी जिस के साथ जो हुआ है वाकी सरा सर बहुत जरा गरत हुआ है और बहुत से समर्त को में नाराज़ी का महौल है लाकता हमाया बहुत ख़बरे आरही है और समर्द को उने कहीं रख़े गुस्सा जाहिर किया है कि BJP सरकार या मोज़ी सरकार ने बिलकुल सही नहीं किया उनकी नेता के साथ उन्हें कुमीद थी कि कम से कमेरिका गांधी को लोगसवाइस का स्पीकर तो बनाया जाएगा लेकिन शायद उनको वो भी नहीं बनाया गय गांधी के पास अन mee cut मोज़ी का प्रक्रिया है इसी नहींने सब को एकसाइट करते नहीं सरहीं है कि कौन सा नाम सामने आ गया लेकिन फिलहाल यही सत्य है कि ओम बिल्ला बनेंगे अब लोकसवा के स्पीकर और मिनका गांधी का हो गया है पता साफ लेकिन अब देखना होगा मिनका गांधी किस पयान के जरिये बवाल प्यादा करती है या फिर वो चुप चाप साइड होकर काम करती है और किसी से कोई मतलब ही रहती है पार्टी में देखी न बहुत से निता साइड हो गया है आलवानी मुर्णी जोशी यह स्पन सिना से एसे नेता है या पार्टी में चुप चाप बैटके काम को चुप चाप रहते है बोलते नहीं आही अब वहीं सव्सक्राब्तेश्पन से नहीं होकर पार्टी में स्चाप काम करेंगे नो पर जैंसा सीमी जन्ता के ऍीधा करते हैं वी न देखना ऑनैंगे तो मां को पर कि क्या क्या कैबिनिट का हिस्सा अब मेन का गांधी को बनाये जाएगा क्या कोई ऐसा मंतराले निकाला जाएगा मेनका गांडी के लिए या फिर समझ जाएं कि मिनका गांगी अब इचेपी में एक साइड हो गई है नमस्कार